Hey guys, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज़ जो हमारी किचन में मिलती है, बट क्या है ना कि हमारे किचन में तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे हेयर्स, हमारे फेस, हमारी स्किन, बॉडी सबके लिए बहुत बेनिफिशियल है। पर आज जो मैं चीज़ लेकर आई हूँ, जो मैं प्रोडक्ट लेकर आई हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपकी स्किन बहुत बहुत ज़्यादा ग्लोइंग, खूबसूरत दिखने लगेगी। तो ये क्या है? ये है Mayonnaise. Mayonnaise जो होता है ना, वो खाने के लिए तो इस्तेमाल होता है। आप में से बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नहीं पता होगा, क्योंकि Mayonnaise लोग सैंडविच, सैलड वगैरह के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन आप इसका इस्तेमाल स्किन पे भी कर सकते हो और आप इसका इस्तेमाल अपने हेयर्स के लिए भी कर सकते हो। तो आज मैं Mayonnaise से ही बनाने वाली हूँ एक ऐसी फेशियल क्रीम जिसके यूज़ से आपका स्किन जो है, जिस तरह से आप पार्लर में जाके फेशियल कराते हो और जो ग्लो आपको मिलता है ना, वो इस Mayonnaise के इस्तेमाल से मिलेगा। तो इसको कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है, ये जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। वीडियो पूरा देखिए, अच्छे से देखिए और यूज़ कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि इसको बनाते कहते हैं कैसे हैं और इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो इस फेस पैक या फेशियल क्रीम को बनाने के लिए आप जो भी बोलना चाहें बोल सकते हैं। हम लेंगे वेज Mayonnaise, वाइट वाला जो वेज Mayonnaise आता है वो लेना है आपको एक बड़े चम्मच के करीब। एक बड़े चम्मच Mayonnaise आपको ले लेना है। Mayonnaise जो होता है ना, वो बहुत हेल्पफुल होता है आपकी स्किन के लिए। तो सेकेंड इंग्रेडिएंट जो है वो है हनी। आपको यहाँ पे जितना आपने Mayonnaise लिया है उतनी ही क्वांटिटी में हनी भी लेना है। एक चम्मच आपने Mayonnaise लिया था तो एक चम्मच आप हनी भी लेंगे और इन दोनों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। Mayonnaise जो है वो मिक्स होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, तो आपको इसको एक अच्छा सा पेस्ट तैयार करना है अच्छे से मिक्स करके दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम थर्ड थर्ड इंग्रेडिएंट जो यूज़ करेंगे वो है lemon. Lemon के कुछ ड्रॉप्स आपको ऐड करना है, लेकिन जिन लोगों की ड्राई स्किन है वो lemon स्किप कर सकते हैं, क्योंकि lemon जो है वो स्किन से एक्सेस ऑयल को रिमूव करता है। अगर आप lemon यूज़ करते हैं ड्राई स्किन वाले तो उनकी स्किन और ज़्यादा ड्राई हो सकती है, तो आप lemon ना यूज़ करें। आप सिर्फ हनी और Mayonnaise का पेस्ट बना के वो यूज़ कर सकते हैं। तो आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है, ये देखिए, इस पेस्ट को मैं आपको अपने पूरे फेस पे यूज़ कर रही हूँ, फेस पे लगा रही हूँ, लेकिन इसको एक पैक की तरह आपको नहीं लगाना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको पाँच मिनट तक अच्छे से मसाज करना है अपने फेस की, जैसे कि आप फेशियल करते करते हैं या पार्लर्स में करवाते हैं। तो जिस तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ इस तरीके से आपको करना है और बहुत ही हल्के हाथों से करना है। यहाँ पे वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ तेज़ कर रही हूँ, बट ऐसा नहीं है, बहुत ही हल्के हाथों से और धीरे धीरे आपको मसाज करना है।
तो ये आपको पाँच मिनट तक करना है। तो mayonaise के इस्तेमाल से जो है ना वो आपकी स्किन वो यंगर दिखने लगती है। mayonaise में होता है omega-3 और omega-6 fatty acid होता है, जो डैमेज स्किन टिश्यू को रिपेयर करने के साथ साथ रिजुनवेट भी करता है। इसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है जो स्किन के अंदर जाकर स्किन हाइड्रेटिंग और कंडीशनिंग करते हैं। और mayonaise में विटामिन ए और के भी होता है जो स्किन में कोलेजन प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करते हैं, जिससे आपकी स्किन जो है वो यंग दिखने लगती है, जवान दिखने लगती है। मतलब कि अगर आप 40 साल के हो रहे हैं तो 100% 35 के तो हो लगेंगे ही लगेंगे अगर आप वीक में ये एक बार यूज़ करते हैं तो। तो इसमें lemon भी हमने ऐड किया है। lemon में जो होता है वो होता है विटामिन सी, जो स्किन को लाइटनिंग करने में हेल्प करता है। और जो हनी होता है ये आपकी स्किन से झुर्रियों को हटाता है और चेहरे में छोटी-छोटी जो लाइंस बन जाती हैं, finelines बोलते हैं, छोटी, आप अगर आईने के सामने खड़े होकर देखेंगे तो आपकी स्किन पे छोटी-छोटी सी लाइंस आपको दिखेंगी और छोटे-छोटे से होल्स हो सकता है दिखे, एक चिकनाहट नहीं होती है। तो अगर आप हनी यूज़ करते हैं ना तो ये लाइंस ख़त्म हो जाती हैं, ये होल्स जो है छोटे-छोटे ख़त्म हो जाते हैं और आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ दिखती है, बिल्कुल चिकनी दिखती है। और lemon की यूज़ से ये flawless दिखती है, चमकदार दिखती है, शाइनी दिखती है। तो आपको मसाज करने के बाद इसको ऐसे ही अपने फेस पे 15 मिनट के लिए छोड़ देना है, ठीक है। 15 मिनट के बाद ये आपके स्किन पे सूख जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाके नॉर्मल पानी से या हल्के गुनगुने पानी से, नहीं मैं सर्दियों में बोलूँगी कि आप हल्के गुनगुने पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपनी स्किन को वॉश कर लीजिए और आप अपनी स्किन का ग्लो देखेंगे। एक दो घंटे बाद आपको आपकी स्किन ऐसी लगेगी कि जैसे आपने कोई फेशियल करवाया हो, तो इतना अच्छा ग्लो आता है इसके इस्तेमाल से।
तो कैसा लगा मेरा फेस पैक या फेशियल क्रीम मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो I hope कि आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।